ओम नमो नारायण दोस्तों। दोस्तों, आज मैं इस वीडियो में आपको बहुत ही खास और विशेष बात बताने जा रहा हूँ। अगर आप पुष्कर आए तो पूजा पाठ की जो क्रियाएँ करवाते हैं या आप उनसे पंडितों से सुनते हैं तो उनसे सावधान हो जाइएगा। यहाँ पर पूजा के नाम पर बहुत सारी ठगी होती है। आपको मैं बताने से पहले एक निवेदन करूँगा कि आप वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। दोस्तों, जब भी पुष्कर आए तो आप यहाँ पर घूमने के लिए बहुत सी जगह हैं, घूम सकते हैं आराम से। लेकिन यहाँ पर जब भी आप पूजा पाठ करवाएँ तो आपको ध्यान रखना है कि आप जब घाट पे जाएँगे तो वहाँ पर आपको पंडित बोलेंगे कि बीस रुपए की थाली है, आप पूजा पाठ करवा दीजिए। तो आप मतलब सोचेंगे कि हाँ, हकीकत बीस रुपए की ही थाली होगी। तो मुझे सबसे बड़ा भ्रम यही लगा, भ्रम नहीं, ये हकीकत में बता रहा हूँ। मतलब एक बीस रुपए के पीछे हज़ारों रुपए किसी इंसान से ठगना, ये बहुत बुरी बात है। और अगले वाले को स्पष्ट कहते भी नहीं है कि ये इतने पैसे यहाँ पर लगेंगे या आप कितना दान करेंगे, वो भी नहीं कहते हैं। आपको पूजा में बैठाने के बाद में सब कुछ कहा जाता है। ये यहाँ की सच्चाई है, यहाँ के पंडितों की सच्चाई है। आपको कहेंगे कि बीस रुपए की थाली है, आप पूजा करवा लीजिएगा, बाकी कुछ नहीं है। आपको बड़ा बड़ा ज्ञान देंगे, बड़ी जानकारी देंगे। लेकिन जब आप पूजा में बैठेंगे आप सोचेंगे कि बीस की जगह एक सौ एक दे देंगे या पाँच सौ दे देंगे, तो ऐसी बात नहीं है। बीस की थाली बीस हज़ार में निपट सकती है, आप ध्यान रखना यहाँ पर। जब आपको कहेंगे बैठा देंगे पूजा में, एक नारियल देंगे हाथ में, वो नारियल वही होता है जो पिछले किसी इंसान के काम में लिया हुआ होता है। मैंने वहाँ पर देखा है स्पष्ट, और वही मैं मेरे आंखों देखा हाल ही आपको बता रहा हूँ। उस एक पंडित बैठता है, बीस से दस एक नारियल लेके बैठता है और आपसे पूजा करवाएंगे, आपका हाथ में नारियल देंगे, कुछ पानी वगैरह चढ़ाने का बोलेगा, कुछ मंत्र वगैरह उसके हिसाब से बोलेगा। फिर आपको दान के बारे में कहेगा, उस पितरों का इतना दान दो, ग्यारह सौ दो, कोई कहेगा सोलह सौ दो, कोई कहेगा इक्कीस सौ दो। इसी के नाम पर वहाँ पर दो तीन दानों के बारे में अलग-अलग बोलेगा। मतलब किसी के बारे में आपको वो आप बोलेंगे कि नहीं मैं सौ रुपये दूंगा, आप बोलेंगे पूजा के समय बैठते कि मैं पाँच सौ दूंगा, तो वो मानेगा नहीं, वो आपसे उल्टी सीधी बातें करने लग जाएगा। वो कहेगा यहाँ पे क्यों आए, वो क्या हुआ, फलाना क्या हुआ। तो इससे बेहतर है मैं आपको समझाने की कोशिश कर, आप इस बात को समझें और बिना उससे जानकारी लिए पूजा में ना बैठे। आप बीस रुपए के भरोसे आपके जेब से बीस हज़ार निकलवा सकता है और आप बीच में पूजा के बीच में कुछ बोलेंगे, मना करेंगे तो वो आपसे उल्टी सीधी बातें भी करने लगेगा। मतलब यहाँ एक मतलब पूजा के नाम पर बिल्कुल ठगी समझो आप, बिल्कुल ठगी है, जो बीस रुपए कहकर आम इंसान को बैठाता है और आम इंसान कोई गाँवों से आता है, गरीब इंसान होता है तो वो बेचारा फिर उसको इक्कीस सौ रुपये, पाँच हज़ार रुपये, पंद्रह सौ रुपये, बड़े पंद्रह सौ में तो निपटता ही नहीं, बड़ी मुश्किल से वो एक अलग बात होगी। तो आप आम इंसान हो, गाँवों से आते हो तो यहाँ पर पूजा ना करवाने के नाम पर ठगी होती है, इसलिए आप ध्यान रखना और उनसे पहले कह देना, अगर आपको पूजा करवाना ही होती है तो उसको पहले स्पष्ट कह देना कि आप बीस रुपए की कह रहे हो, लेकिन आप दान पुण्य को भी मांगोगे तो मैं नहीं दूँगा, आपको जो चाहिए पाँच सौ रुपये या सौ रुपये या हज़ार रुपये में आप फिक्स कर दो, बीस रुपये नहीं कहना है। इस प्रकार से आप फिक्स करवा के ही आप पूजा पाठ में बैठे, वरना आपके साथ में धोखा हो सकता है, आपके साथ में ठगी हो सकती है। आपको बीस रुपये के हिसाब से आपको बीस रुपये नहीं, आपके कई पैसे लग जाएँगे जो आपकी पूरी यात्रा में भी खर्च नहीं हुए होंगे, जितने वहाँ पर वो पंडित आपसे पैसे ले लेगा। इसलिए आप ध्यान रखें और इसको और लोगों तक समझाएँ, क्योंकि आप अगर पवित्र स्थान पर आते हैं, मैं किसी आत्मा को ऐसे नहीं कहना चाहता कि आप ऐसे कर रहे हो, लेकिन आप केवल पैसों के नाम पर उनके झूठे जाल में ना फंसें। मैं बस आपसे यही कहना चाहता हूँ, आप इसको समझें और फिर ही पूजा करवाएँ। आज के वीडियो में इतनी ही जानकारी दोस्तों। आपको वीडियो अच्छा लगे लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। हर हर महादेव।